नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan Rajesh में। तो दोस्तों, एक बेहतर जीवन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। तो दोस्तों, इस बार नवरातन 22 मार्च को लग रहा है, तो नवरात्रि में माता को लगाई है नवभोग, बरसेगी महाकृपा। नवरात्रि के पहले दिन माँ शैलपुत्री की पूजा की जाती है। इस दिन देवी माँ के चरणों में देसी घी चढ़ाने से भक्त को बीमारियों से रहित जीवन का आशीर्वाद मिलता है। दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा होती है, जिन्हें शक्कर और फल का भोग लगाने से परिवार के सदस्यों को दीर्घ आयु मिलती है।
तीसरे दिन।
माँ चंद्रघंटा की पूजा होती है, जिन्हें दूध, मिठाई और खीर को चढ़ाने से सभी बुराइयों का नाश होता है। नवरात्रि के चौथे दिन माँ कुष्मांडा की पूजा की जाती है। इन्हें मालपुए का भोग लगाने से सूर्य के सभी दोषों से मुक्ति मिलती है। पांचवें दिन माँ स्कंद माता की पूजा की जाती है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन माता को केले को भोग लगाने से सेहत फिट रहती है। त्यौहार के छठे दिन माँ कात्यायनी की पूजा की जाती है। इस दिन देवी माँ को शहद का भोग लगाने से सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती। सातवें दिन माँ कालरात्रि की पूजा होती है। इस दिन देवी माँ को गुड़ से बनी मिठाई का भोग लगाने से शनि से जुड़े दोष दूर हो जाते हैं। आठवें दिन माँ महागौरी की पूजा की जाती है। इस दिन देवी माँ को नारियल का भोग लगाने से सुख समृद्धि में वृद्धि होती है। नवरात्रि के अंतिम दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। इस दिन देवी माँ को तिल चढ़ाने से परिवार के सदस्यों के कष्ट दुख मिट जाते हैं। तो दोस्तों, ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें।